Hello friends, welcome back to my channel Divya help kitchen. आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही इजी तरीके से कैसे आप अपने चेहरे पे ग्लो लेके आ सकते हो, बहुत ही इजी तरीके से कैसे facial जैसा लुक लेके आ सकते हो, आप Glass skin बना सकते हो, वो बताऊंगी। तो रेमेडी बहुत ही ईजी होने वाली है, बहुत ही यूनिक होने वाली है, तो ट्राई ज़रूर करना। और रेमेडी अगर आप यूज़ करोगे ना तो आपको रिजल्ट हंड्रेड परसेंट मिलेंगे। और लास्ट में मैं आपको तरीका भी बताऊँगी किस तरीके से आपको इसको यूज़ करना है। हाथ पैरों पर भी ट्राई कर सकते हो, चेहरे के लिए तो बनाई है मैंने रेमेडी ये, तो आप चेहरे पर भी facial के रूप में ट्राई कर सकते हो। बहुत ही अच्छी रेमेडी और बहुत ही अमेजिंग होने वाली है, तो ट्राई ज़रूर करना है एक बार। तो हम बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। आप ये देख सकते हो, सबसे पहले ना आपको ले लेना है fair lovely, fair and lovely है ये। तो ये मैंने इस टाइम ना फेयर लवली वाला जो ग्लो एंड लवली वाला चल रहा है ना ज़्यादा, यही वाला लिया है, क्योंकि मार्केट में मुझे तो अभी दुकान वुकान में यही मिला था। तो अगर आपके पास और कोई भी फेयर लवली वाले हैं चीज़ें तो आप पैकेट है तो वो भी ले सकते हो, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है यही वाला लेना है आपको। तो इस तरीके से फेयर लवली ले लेनी है आपको। और फिर आपको लेनी है चीनी। चीनी आपकी स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है, मैं आपको बता देती हूँ। खाने के लिए अच्छी नहीं होती बट स्किन के लिए अच्छी होती है, ये भी मैं आपको लास्ट तक बताऊँगी। तो आपको बना बने रहना है वीडियो तक, video में पूरे लास्ट तक, और आपको स्किप नहीं करना है। पूरी चीज़ें आपको मैं अच्छी तरीके से समझा समझा के बताऊँगी। तो सबसे पहले कटोरी ले लेना है और कटोरी में डालेंगे हम कच्चा दूध। तो ये दूध है ना, मैं हमारे इतना दूध वाला शाम को दूध दे के आता है, दूध मतलब देने आता है, तो हम ना इसको मैंने क्या किया, इसको फ्रिज में रख दिया। पका हुआ नहीं है, कच्चा दूध है और इसके ऊपर मलाई भी जम चुकी है इस तरीके से। तो, तो थोड़ा फ्रिज में ये मैंने रखा था तो थोड़ा सा ये मतलब चिल्ड ज़्यादा हो चुका है, तो आपको चिल्ड दूध ही ले लेना है। और मैं इस रेमेडी को सुबह ट्राई कर रही हूँ नहाने से पहले, मैं आपको बता देती हूँ। इसको नहाने से पहले भी यूज़ कर सकते हो, कहीं भी जा रहे हो उससे आधा घंटा पहले भी, और साथ साथ में आप इसको रात में सोने से पहले भी ट्राई कर सकते हो। तीनों ही टाइम बहुत ही अच्छी रहेगी और कभी भी ट्राई कर लेना, कोई इसमें मतलब पूरी चीज़ें नेचुरल है, कोई भी दिक्कत नहीं होगी आपको। तो अब इसको क्या करना है, दूध को आपको देख सकते हो आप, मैंने ढाई चम्मच के लगभग दूध ले लिया। और अब इसमें डालेंगे हम एलोवेरा जेल। तो मेरे पास ये एलोवेरा जेल था तो मैं इसमें डाल देती हूँ। अगर आपके पास नॉर्मल वाला एलोवेरा है तो उसको स्किप कर देना, आपको इस टाइम ये एलोवेरा जेल ही लेना है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, क्योंकि एलोवेरा जेल हमारी स्किन के लिए बहुत ही अच्छा होता है। कच्चा दूध से तो स्किन ग्लो करती है, वाइट होती है, साथ साथ में आपकी स्किन में dark circles हटते हैं, डार्क स्पॉट हटते हैं, और साथ साथ में ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स भी रिमूव होते हैं केवल केवल कच्चे दूध से। मैं आपको इतना बता रही हूँ। Aloe vera aloe vera gel से तो आपकी स्किन शाइनी होती है, ग्लोइंग होती है, Glass skin होती है। तो इस तरीके से दोनों ही चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। और अब मुझे पता है मेरे से मिक्स तो होने वाला है नहीं, तो मैं इतने में ही छोड़ दूँगी। और आप भी कर पाओगे ना तो नहीं हो पाएगा, क्योंकि मैंने ना ये जो एलोवेरा है ना उसको भी मैं ज़्यादातर फ्रीज में ही रखती हूँ, क्योंकि ठंडी चीज़ आप अपनी स्किन पर यूज़ करते हो ना तो वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा काम करती है, क्योंकि आपको पता है कि हमारे जितने भी पोर्स होते हैं ना वो एक्टिव कर देती है ठंडी। आप कोई भी मतलब चिल्ड चीज़ लगाते हो तो, इसलिए मैं एलोवेरा भी फ्रिज में रखना ही प्रेफर करती हूँ थोड़ा सा ज़्यादा। और अब इसमें मैं चीनी डाल दूँगी, तो चीनी Scrub का काम करेगी। अब Scrub क्या चीज़ होती है मैं आपको बता देती हूँ। Scrub से हमारी ना गंदगी निकलती है, हमारे ना स्किन स्किन के जो सेल्स होते हैं ना वो खुलते हैं, एक्टिव होते हैं, तो उसी से आपकी स्किन की जितनी भी प्रॉब्लम्स है वो रिमूव होने में मदद करती है। तो आपको इसमें शुगर डाल देनी है हाफ टेबल स्पून के लगभग। तो मैंने इसमें शुगर भी डाल दिया, आप ये देख सकते हो। अब तीनों चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। मिक्स करते टाइम आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको एक ही कंसिस्टेंसी में मिक्स करते रहना है। तो देख सकते हो मैंने एक ही तरीके से इसको मिक्स करा है ताकि आराम से मिक्स भी हो जाए और हमारी जो रेमेडी बनने जा रही है ना वो भी अच्छी तरीके से काम कर सके।
चाहे तो आप थोड़ी सी दूध की क्वांटिटी कम कर सकते हो। मैं इसको हाथ पैरों के लिए बना रही हूँ तो थोड़ा मैं पतला ही रखूँगी। अगर आप चेहरे के लिए बना रहे हो ना तो थोड़ी सी दूध की क्वांटिटी कम रख लेना, क्योंकि आपको थोड़ा गाढ़ा बनाना होगा उस टाइम पेस्ट। तो ये मैंने फेयर लवली लिया। फेयर लवली आप सोच रहे हो ये रेमेडी भी आप लगाओगे ना तो इनफ है, बट आप सोच रहे हो फेयर लवली किस चीज़ के लिए, तो मैं नॉर्मली बता देती हूँ। हमारे जो इंडियंस हैं ना वो ज़्यादातर एंटायरली मैं आपको बता रही हूँ कि ये फेयर लवली यूज़ करते होंगे, क्योंकि ये ना फेमस क्रीम थी अभी की तो नहीं, पर मैं नाइन्टीज़ अभी ट्वेंटीज़ की बात करूँ तो अभी मतलब 2015 से पहले लोग बाग के और लेडीज़ के ना बहुत ही शौक था फेयर लवली लगाने का, क्योंकि इससे सही में स्किन थोड़ा सा ग्लो कर जाती थी और साथ साथ में अगर आप कोई भी मेकअप भी नहीं कर रहे हो, ये लगा रहे हो तो काम इनफ हो जाता था। बट अभी ना आपको पता है कि नए नए प्रोडक्ट्स आ चुके हैं मार्केट में और वो ज़्यादा भी अच्छे आ रहे हैं। बट ये वाली रेमेडी अगर आप फेयर लवली के साथ यूज़ करोगे तो आपकी स्किन सही में ग्लो होगी, क्योंकि ना जो चीज़ हमारी पुरानी रहती है ना वो ज़्यादा अच्छी होती है। ये आपने भी कई बार सुना होगा और मैं भी आपको बता रही हूँ तो, तो आप मान लीजिए इस चीज़ को। तो इस तरीके से फेयर लवली डालकर मिक्स कर लेंगे। फेयर लवली डालते ही कंसिस्टेंसी आपकी थिक हो जाएगी, जो पतली थी ना कंसिस्टेंसी वो थिक हो जाएगी फेयर लवली डालते ही, मैं बता रही हूँ आपको। और ये रेमेडी जितनी ठंडी होगी उतनी ज़्यादा अच्छी होगी, मतलब जितनी इसको आप ठंडा रखोगे ना उतना ही अच्छा। ये नहीं कि आप गरम गरम दूध को लगा रहे हो, नहीं, आपको इसको जितनी चिल्ड रखोगे उतनी ज़्यादा अच्छी रहेगी, क्योंकि आपके सेल्स को एक्टिव करेगी, डेड सेल्स को रिमूव करेगी और साथ साथ में आपकी स्किन को ग्लोइंग और ग्लासी बनाएगी। तो अब इस रेमेडी को आपको लगा लेना है। मतलब इसमें मैं थोड़ा सा लेमन ऐड करूँगी। लेमन बिल्कुल ऑप्शनल, अगर आपको डालना है तो लगा सकते हो, डाल सकते हो, नहीं तो स्किप कर सकते हो। मेरी स्किन नॉर्मल जो देसी वाली स्किन होती है ना वो है, मैं कुछ भी लगा लेती हूँ, सूट कर जाता है। बट थोड़ा सा मेकअप मेरे थोड़ा सा सूट नहीं करता है, बट ये वाली देसी चीज़ें ना सब सूट कर जाती हैं। तो आपको अगर कमेंट सेक्शन में बताना है कि अगर आपके मेकअप से, अगर आपको मेकअप मतलब कुछ भी एलर्जी होती है तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, तो आप ज़रूर अपनी राय भी दीजिएगा मुझे, ताकि मुझे भी थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन मिल सके कमेंट सेक्शन के ज़रिए। तो ये देख सकते हो मैंने ना अच्छी तरीके से नींबू डाल के मिक्स कर दिया। नींबू मेरे कोई सूट वूट मतलब सूट कर लेता है, ऐसा कोई नहीं है कि मेरे सूट नहीं करता है, इसीलिए मैंने डाल रखा है। अगर आपके सूट नहीं करता है, अगर आपकी एलर्जी होती है, क्योंकि कुछ लोगों की होती है नींबू से एलर्जी, तो वो लोग स्किप कर सकते हो। ये ज़रूरी नहीं कि दिव्या दीदी ने डाला तो आपको भी डालना ज़रूरी है। तो इस तरीके से ना आप क्या करना है, मैंने ना थोड़ा सा ये देख सकते हो थोड़ा सा डाला, ज़्यादा ज़्यादा डाला है, पर आपको आराम आराम से लेना है, बिल्कुल आराम से। और अब इससे ना मसाज करेंगे, इससे जितनी भी गंदगी होगी ना आपकी वो तो एकदम से मतलब क्लिक करेगी और एकदम से बिल्कुल हट जाएगी। टैनिंग रिमूव करने में मदद करता है, तो ज़रूर ट्राई करना है एक बार। और इसको 10 मिनट तक ऐसे ही रखना है और फिर आप हाथ धुल लीजिएगा और आपको खुद ब खुद फ़र्क देखने को मिलेगा। जो अभी ना गर्मियाँ चल रही हैं, आपको ये भी पता होगा कि स्किन बहुत ही ड्राई रहती है, तो स्किन ना आपकी ड्राइनेस भी ख़त्म करने का काम करेगी ये वाली रेमेडी। हफ्ते में 4-5 बार यूज़ कर लीजिएगा, आपको रिजल्ट अपने आप मिलेंगे। और ये नहीं है कि आप केवल एक हफ्ते यूज़ कर रहे हो, रेगुलर यूज़ करना। अगर आपकी स्किन आपको ग्लासी चाहिए, बिल्कुल कोरियन जैसी स्किन चाहिए ना, तो आपको ये रेगुलर ही ट्राई करना पड़ेगा। और कुछ लोग ये होते हैं कि एक दिन ट्राई किया, दो दिन ट्राई किया, तीसरे दिन तो भूल ही जाते हैं, अब क्या ही ट्राई करना, क्या कुछ थोड़े बहुत रिजल्ट आते हैं। बट एकदम से आपको पता है कि कोई भी चीज़ 100% रिजल्ट नहीं देती है, पहले 10 देगी, फिर 20 और फिर 50। तो इसीलिए आपको इसको कंसिस्टेंसी में रखना है और कंटिन्यूसली इसको यूज़ करना है। ये नहीं कि 2-3 दिन यूज़ कर रहे हो बस उसके बाद आपको थोड़े बहुत रिजल्ट मिले तो आप उस उसके लिए अनहैप्पी हो। आपको थोड़ी सी भी मतलब सक्सेस मिलती है ना, उसमें आपको खुश रहना चाहिए और लास्ट तक मेहनत करते रहना चाहिए। आपकी स्किन बिल्कुल ग्लासी और कोरियन जैसी हो जाएगी, मैं आपको बता रही हूँ, गारंटी दे रही हूँ। तो मैंने ना 10 मिनट के बाद हाथ धुल लिया, देख सकते हो हाथ मुझे बहुत ही अच्छे लग रहे हैं मेरे। और दोनों हाथों में आप देख सकते हो मैंने लगा रखा था, तो आप ये देख सकते हो हाथ कितने ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं।
तो फ्रेंड्स अगर रेमेडी अच्छी लगी तो ट्राई ज़रूर करना। दस मिनट तक आपको रखना और फिर आपको धुल लेना है, वॉश कर लेना है। पूरी चीज़ें तो मैंने आपको समझा दी, बट इस चीज़ का भी ध्यान रखना, अगर आपको स्किन अच्छी रखनी है तो थोड़ी सी आपको शुगर लेवल कम करना पड़ेगा, शुगर आपको नहीं यूज़ करना है।